हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू वन एन ओनली हेट स्टेडी हेट स्टेडी मा तमारा बद्धानु हार्दिक स्वागत छे तो आनि पहला ना विडियो तमें नो जोया होई तो ए अवश्यती जोयले जो उपर आई बटन मा जोवा मलशे अथवा तमने नीचे मा पन लिंक जोवा मलशे शुरुवात करिये 401 मा प्रश्न थी भारत नू एव क्यू मंदीर छे के जेनो चाइड क्यारे धरती उपर पड़तो नती भारत नू एक एव मंदीर छे वाला मित्रों के जेनो चाइड के जेनी पड़ छा याम तो एम क्यारे धरती उपर पड़ती नागर और द्रवीड शेली नूं मिस्त्रण नागर अने द्रवीड शेयली नू मिसरण कई शेयली तरीके ओलखाये छे तो मित्रो एने वेसर शेयली वेसर शेयली ना नाम थी एने ओलखवामा आवे छे कई कई शेली नू मिस्राण चे तो नागर अने आ द्रवीड बन्ये शेली नू हुँचे भाई मिस्राण चे भाई भरबर एने शू केवाई भाई वेसर शेली आव केवामा आवे चे नागर अने द्रवीड शेली बन्ये नू मिस्राण अटले वेसर शेली वेसर शेली ना होलेश्वर नु मंदिर क्या आवेलू छे वेसर शेली ना होल सोदी होय सलेश्वर मित्रो आवा थोड़क शब्दो आउश उच्चारणवा तक्लिप पड़ देवा किमके भया तमिल नाडू साइड करनाटक साइड नी शेली नी वथ चे अटला माते तो हले बीडू जय करनाटक नू चे आवेलू आगल वधिये वाला मित्रो पसक्राणवा थोड़क शेली ना चेन्ना केशव नू मंदिर क्या आवेलू छे जो वेशर शेली चे आने नाम हुँचे मंदिर नुँ तो चन्ना केशव आउ नाम छे बरोबर एनु मंदिर क्या आवेलू छे बेलूर खाते आवेलू छे क्या आवेलू छे बेलूर खाते आवेलू छे करना टक खाते आवेलू छे आवा सवालों पूछाई याद रग जो आगल वदिये 405 मो प्रश्न गुरु गोविंद सीना मृत्तियू बाद कोने मुघल सामरज्य सामे विद्रोह करियो हतो तो भै गुरु गोविंद सीना मृत्तियू बाद कोने मुघल सामरज्य सामे विद्रोह जाहर करियो हतो तो शेक सरदार नू नाम चे बै बंदा बहादूर द्वारा विग्रह जाहर करियो हतो भै तो फरिवार मित्रो गुरु गोविंद सीना मृत्तियू बाद कोने मुघल सामरज्य सामे विद्रोह करियो हतो तो शेक सरदार नू नाम नो बुलाई शेक सरदार बंदा बहादूरे आप्रकार नी कामगिरी नी भावी हती इस विशन सत्तर सोने ऊगन साइट मा थैला बक्सरना युद मा अंग्रे जो ये क्या मुघल बादिशाने हरावी ने कंपनी नो पेंचिनर बनेव दीदो हतो तो एह तो भै शाह आलम शाह आलम ने कंपनी ये भै हरावी ने आप्रकार निकामगिरी मा भै नाखी दीतो हो तो क्या युद्ध थी भारतमा अंग्रेज सत्ता नी शरुवात थाई तो प्लासी ना युद्ध थी भै प्लासी ना युद्ध थी शे नी शरुवात थाई तो भै अंग्रेज सत्ता अंग्रेज सत्ता नी शरुवात थाई अंग्रेज हो यह पायो ना क्यों तो एम के भै इस वीशन सत्तर सोने सत्तावन ना बंगाल मा नवाब तरीके कोनु शासन हतू तो इस वीशन सत्तर सोने सत्तावन मा बंगाल मा नवाब तरीके भै सिराज उद्धोलानु शासन हतू कोनु शासन हतू भै सिराज उद्धोलानु शासन हतू प्लासीनु युद्ध प्लासी अउक्यन तोई वांधऊ नहीं भै प्लासीनु युद्ध क्यारे थयू तो 2777 प्लासीना युद मां सिराज उदधोलानी हार शा कारने थायी, तो युद मां सेना पती मीर जाफर निश्क्रीय रही यह थायी। युद्ध मा सेना पती कोण मिरजाफर इसा वटले साव निश्कृ रहये होतो एटला माठे सिराज उद्धोलानी हार थायाती। पलासी ना युद्ध पछी कोण बंगालनो नवाब बनावये होतो। तो भै प्लासीना युद्ध मा बराबर हार थे या बाद प्लासीना युद्ध नो नवाब कोने बनावा मा वियो मीर जाफर ने मीर जाफर ना विरोध बाद कोन बंगाड नो नवाब बनियो तो मीर कासीम बनियो भै बराबर मीर कासीम बनियो तो इसवीशन सत्तर सोने सत्तर सोने कयो युद्ध थी भए मेर कासिमन अंग्रे जो वच्च moderate भए भख्सन नो युद्ध खेलाय। क्या राजपूत शास के राजस्थान मा जैपूर शहरनी स्थापना करी हती तो राजा सवाई जैसी द्वारा जैपूर मा राजा सवाई जैसी द्वारा जैपूर शहर नी स्थापना करवा मा आवी हती राजस्थान मा एने जैपूर शहर नी स्थापना करी हती वाला मित्रों राजपुत शासक राजा सवाई जही सी महान खगोल शास्त्री हता माटे तेमने क्या स्थलोई आदुनिक वेधिशालाओनी स्थापना करी हती तो जो तेम एक खगोल शास्त्री हता खगोल माँ वधार रस्थरावता हता दिल्ली, उज्यन, जहिपूर अने मथूरा खाते वाई आप्रकारनी आणे वेधिशालाओनी शोद खोल करी हती शीक धर्मनी स्थापना क्यारे आने कोणे करी हती तो पंदर्मी सदीमा गुरु नानक द्वारा वै शीक धर्मनी स्थापना अथ्व स्थापक तरीके गुरु नानक ने याद करवा मा आवे छे शीक धर्मनी स्थापना कोने करी हती तो पंदर्मी सदी मा गुरु नानक द्वारा करवा मा आवी हती शीक धर्मना दस्मा गुरु नू नाम जणावो तो गुरु गोविंद सिंजी गुरु गोविंद सिंजी भाई शीक धर्मना केटलामा गुरु छे भाई तो ए शीक धर्मना दस्मा गुरु छे छिल्ला गुरु छे आम दो यमाई कई शेकाई कोणे शीक सामरज्य नो विकास करियो हतो तो सुकर चक्याना शक्ति शाली नेता रणजीत सी ये ख्या धर्मनों शीक सामरज्य नो शीक धर्मनों विकास करियो हतो क्या वर्ष य अंग्रे जोए शीख सामराज्य ने ब्रिटिस सामराज्य मां भेलवी दीदो हतु तो स्वीषन 2049 मां बै शीख सामराज ये बिल्टिस सामराज्य ने भेलवी दीदो हतु मराठाओ ए शीवाजी ना नेत्रुत्वा हेठ़ दक्खन माँ कई युद्ध पद्धती अपनावी चापामार पद्धती औरं जेबे शीवाजी ना क्या पोत्र ने केद करियो हतो तो शाहूने कोने केद करियो हतो भाई शाहु ने ओरंग जेबे केद करी ने राख्यो हतो भाई शाहु द्वारा केद करवा मायो हतो भाई ओरंग से मतलब के ओरंग जेबे शिवा जी नाम तो तमने पुत्रों विशे ख्याल है और अबर शिवा जी नाम तो तमने ख्याल है नी इस्टोरी मराठा राज्य मा कोना समय थी पेश्वा प्रथानी शुरुआत थाई तो बालाजी विश्वनाथ प्रथम बालाजी विश्वनाथ प्रथम द्वारा भै मराठाओ मा पेश्वा प्रथानी शुरुवात थाई तमे आने माटे बालाजी बाजी राओ बालाजी विश्वनाथ प्रथम द्वारा भै पेश्वाई नी शुरुवात करवा मा आवी हती इस विशन सत्तर सोने एक सेठ मा क्या विदेशी शासके भारत पर आक्रमन करियो हतु तो इरान ना शाह एहमद शाह अब्दाली इस विशन सत्तर सोने एक सेठ मा क्या विदेशी शासके भारत पर आक्रमन करियो तो इरान ना शाह एहमद शाह अब्दाली ये आक्रमन करियो पाणी पतनू त्रिजू युद्ध कोनी वच्चे खेलायू हतु तो भाई कोनी वच्चे थयू हतु मराठावो और अहमद शाह अब्दाली वच्चे थयू हतु तो मराठावो और अहमद शाह अब्दाली वच्चे भाई पाणी पतनू त्रिजू युद्ध खेलायू हिट्स्टेडी मां तमारू स्वागत छे आनि पेलाना वीडियोज ने तमें नो जोया होई तो अवश्य जोयले जो बाई पराबर तमने खुब जूपियोगी था शे एवा बद्धा वीडियो छे बाई आव नरी कोई पन परिक्षा बौड होई गुजरात गौण सेवा पसं पर आधारित होई छे तो एने संपूना या आवरी लेवानो परितना करवा मां आवयो छे बें चालो खोटो समेन थी बरबाद करवो शुरुवात करिये छे 426 426 मा प्रश्न थी कई सदीने युरोप मा सामाजिक धार्मिक परिवर्तनों नी नव जागरूती नी सदी तरीक ओलक्वा मा आवये छे बाई 15 मी सदीने युरोप मा सामाजिक धार्मिक परिवर्तनों न नव जागरूती नी सदी तरीक ओलक्वा मा हवये छे क्या समै गाला धर्म्यान तुरको ये गोंस्टेन नीड पोल जीती लीदू हतू तो इसvidemment 2412 till 58 मा भै तुरक द्वारा तुरक द्वारा बरबर गोंस्टेन नीपोल ने जीती लीदू हतू भारत आववाना जल्मार्गना शोधक कौन हता आने तेके आ देशना वतनी हता भारत आववान ना जडमार्ग ना शोधक वासकोदी गामा हता भारत आववान जडमार्ग ना शोधक कौन मानवामा आवे छे भारत आवे लसकोदी गामा पोटोगल तरिके तेff कौ वतनी हता पोटोगल देश हतो मासकोदी गामा ने क्या हिंदी खाला सी मदद करी हती बहाई जो आमा बे वस्तों याद राखवानी बहाई महममद इप्धमजीद येने मदद करी हाती यानों गुझरातना आपड़ा कान जी मालं भाई हेलपफुल दो दमारा अब बिजनस आले बहाई बहाई डर जूम्द लिमा आता वास्कोत गामा आनों Krênh तो महमद इब्द मसीद अने गुजरात ना कच्छ ना कानजी मालम भाय वासकोद गामा इस्विशन चाउट सोने अठाणों मा भारत ना क्या बंदरे उतर्यों हतो आने त्याना राजा कोण हता तो एक कालिकट बंदरे उतर्यों हतो जामोरिन राखेलू हतु, कई विदेशी प्रजा सागर्ना स्वामी तरीके ओलखाती हती, तो भै पोटोगीज चे न, पोटोगीज ये सागर्ना स्वामी तरीके ओलखाता भै, कई विदेशी प्रजा सागर्ना स्वामी तरीके ओलखाता, तो पोटोगीज हो, तो बर पोटुगल द्वारा पोटुगीजो गोवा ने राजदानी बनाए दिदी बोलो भारत नी राजदानी बनाए दिदी थी बै पोटुगीजो माटे तियो वे स्पेशल पोटुगीजो माटे नी जावात छे तो एमना माटे गोवा ने छे नी लोको राजदानी मानता और अज जहाओ इभी शुब कामना अने त्या तम जोने तो त्या तम न पोटूगल शेली नी स्थापत्य कला वधार जोवा मडशे भई बराबर किमके त्या पोटू गिजो वधारे वसे ला ते टला माट अने तमा कोई घुसाओ नारा कोई नहीं आप पोटू गिजो दता भई ओके तो भाई ब्रिटिस्ट इस्ट इंडिया कंपनी नी स्थापना इस्वीशन शोल सोमा थाई क्या रते भाई इस्वीशन शोल सोमा ब्रिटिस्ट इंडिया कंपनी भाई ब्रिटिस्ट इंडिया कंपनी नी स्थापना थाई गी हती भाई इस्वीशन शोल सोमा अंग्रे जोन हेक्टर जहाज नामें कईदऊ हेक्टर नामनू जहाज लेनाय आयवने आयव्या हता पैः अंग्रेजों सबादकन भारत ना क्या बंदर आविया तो सूरत सूरत बंदर है रहे शूरत questionable आय। अना 608 मा आविया अना मित्रो याद राग जो हेक्टर नामनू जहाँ साथ करोड का सवाल आपके सामने आ रहा है साथ करोड कीबीसी मा पूछाई गेलो सवाल चे एकला माटे हुँ काउच आगल वधिये अंग्रेजो साथेना संगर्ष पची अंग्रेजो साथे वारंवर संगर्ष पची फ्रेंचो माटे छे वटे क्या वेपारी मत्खो रहिया तो माहे, चंद्रनगर, पोंडेचेरी, यनम अने करेलकल पांच जे मत्खो छे एकोनी पाहें रहिया तो फ्रेंचो पाहसे रहिया जो फ्रेंशों ने अंगरेशों वच्छे भढ़तू नो तो भाेधे वारमवार युद्धनों माहल जहंतो तो माहे होए चंदरनगर होए पोंडे चेरी होए यनम होए और करेलकल होए तो आ वेपारी मत्वकों साथे वारमवार मतलब के आ यहना मुख्य वेपारी मत्वकों बने गया हाता फ्रेंचों ना बाकि बधे थी वहें फ्रेंचों ने खदेडी मुख्या मावी आवी आथा कोना द्वारा तो अंग्रे जो यह खदेडी मुख्या आथा भाएं भारत मां सौ प्रथम औने सौ थी छेल्ले कई यूरोपियन प्रजा आवी हती भारत मां प्रथम आवी वह इन तो पोटो गीज आवी थी औने छेल्ले आवी वह इन तो फ्रेंच आवा हता अंगरे जो वच्चे घुसी यह था भैं पर उबर प्रथम कई प्रजा आवी तो पो यहागीर पासे थी सुरत मा वेपारी कोठी स्थापवानी परवानगी मिलवामा सफलता मलई हती यहागीर पासे थी सुरत मा कोठी स्थापवानी परवानगी परमिशन ले लिदी तो सर टॉमस रो द्वारा इस्विशन शोड़ सोने बार मा जागीर पासे थी और परमिशन ले लिदी आग्ना ले लिदी इन बाया सर टॉमस रो ज यहाँश्यार हतो बैअ गणा बदा भेट उपहार साते गई हो हतो अने मा इफ आवी जो भारत मा सव परथम आउनार अंग्रेज वहाननो कपतान कौन हतो तो जो सव परथम अंग्रेज 660 मा आएवा बावर 660 मे मा आएवा आपडे आगली चर्च यहांज नू नाम रा क्यों नाम राइक है एंग्रेज हो यह पश्म मंगड मां प्रफ विलियम हो यह व स्थापेला कि लुएंगर पर विलियम हो नाम राइक है चे फ्रेंच ओ ये इस्ट इंडिया नामनी कमपणी क्या रहे स्थाबी तो फ्रेंच ओ द्वारा फ्रेंच इस्ट इंडिया कमपणी आवी कमपणी नू नाम रांखवामाईउ इस्वीशं जोड़ सोने 1964 मां वेपार कर्वा French इस्ट इडिया कमपने आगवन कई साल मा थयू तो इस्वीशन इस्ट इडिया कमपने आगमन थयू French इस्ट इडिया कमपने ये भारत मा सव प्रतम क्यास थळे पोतानी कोठी स्थापी तो भाई फ्रेंच इस्ट इंडिया कमपनी ये भारतमा सोब्रतम भाई सूरत मुकामेज क्या भाई सूरत मुकामेज सोब्रतम कोठी स्थापी हती भारतमा फ्रेंच इस्ट इंडिया कमपनी ये क्या सले पोतानों मुख्य मथक स्थापी हतु तो मचली पट्टनम, मचली पट्टनम मुका में भाय, भारत मा सवब्रतम फ्रेस्ट इंडिया कम्पनी पोतन मुख्य मतक बनावी दीधू हतू, अन्ते पोटु गिजोनी सत्ता क्या क्या शेत्रोय मरियादित रही, तो अन्ते पोटु गिजो सेन भाय, दीव दमाणने गोव पुर्ताद मरियादित रही हाता, इस्ट इंडिया कम्पनी क्या अने क्या रे स्थपाई, तो लंडन मा स्थपाई, इस्विशन सोड़ सो मा स्थपाई, तमने याद हशे, बंगाल मा अंग्रे जोए कई नदीना किनारे वेपार शरू करियो, तो हुगली नदीना काठे, भ तो रोबर्ट क्लाइव दारा भाई, अंग्रे जोए नेत्रुत्व करियो, तो प्लासी ना युद मा अंग्रे जोए जे नेत्रुत्व करियो, तो नेत्रुत्व करनार नेता रोबर्ट क्लाइव तो भाई, प्लासी विस्तार नू मुढ नाम शूचे, तो पलास, पलास पाँदि एश विस अंद सत्तर सोने चोंसेट मा बखसन नुद najwięcomingまだ हें धस्तो में जा से यकद फ़सर च्वीने भक्षतो तो बंगालना नवाब मिरकासिम और अवधना नवाब मुगल समराट यके जोमी जो जो ह सीधती सिधने विडियों गमतों होई, तो लैक कर जो शेर कर जो कमेट सक्षन मा कमेट कर जो